Hello friends, welcome to the channel. आज इस वीडियो के अंदर हम गाला का साइंस सब्जेक्ट का सेकंड पेपर सॉल्व करेंगे, जिसके अंदर हम Section A के बारे में सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है ना। तो इस पेपर के अंदर गाला का second paper science subject section A का सॉल्यूशन करेंगे। देखते क्वेश्चन पेपर को। पार्ट ए है ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन का। इसके अंदर पहला पार्ट जो है वो एमसीक्यू वाला ऑप्शन है, ठीक है ना। तो इसमें से पहला क्वेश्चन देखते हैं, what is the true statement for the following reaction. तो कॉपर ऑक्साइड का रिएक्शन किया जाता है हाइड्रोजन के साथ, तो उसमें से कॉपर और वाटर बनता है। तो ए रिएक्शन जो है वो आपका रेडॉक्स रिएक्शन है, ठीक है ना। आपके टेक्स्ट बुक के अंदर ये दिया है, रेडॉक्स रिएक्शन का ये एग्जाम्पल है, ठीक है ना। तो हमारा ऑप्शन आएगा सी, करेक्ट ऑप्शन, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, which functional group is present in butanone. तो ब्यूटेनॉन जो है वो कीटोन फंक्शनल ग्रुप का एक मेंबर है, ठीक है ना। तो हमारा आंसर आएगा कीटोन, ठीक है ना। याद रखना बेटा, ब्यूटेनॉन जो है वो कीटोन फंक्शनल ग्रुप का एक मेंबर है, ठीक है ना। तो हमारा आंसर आएगा कीटोन, ठीक है ना। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको क्या देखना है, पीछे जो सफिक्स लगे होते हैं वो देखने के, ओ एन ई लगा है तो यहाँ पर कीटोन के अंदर ओ एन ई लगा है ना, तो कीटोन क्या है मेरा करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं, which organ is bile, in which organ is bile juice produce. Produce कहाँ पर किया जाता है, लीवर में। अगर ये ऐसे पूछते हैं कि स्टोर कहाँ पर किया जाता है, तो गोल ब्लेडर क्या करता है, स्टोर करता है। गोल ब्लेडर क्या करता है, स्टोर करता है। और लीवर क्या करता है, प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। तो इन दोनों के अंदर कंफ्यूजन मत क्रिएट करना। हमें यहाँ पर पूछा था प्रोड्यूस, तो प्रोड्यूस के लिए कौन आएगा, लीवर, ठीक है ना। नेक्स्ट एमसीक्यू देखते हैं, what is used as a main source of energy in artificial satellite. Satellite के अंदर एनर्जी के तौर पे यूज किया जाता है सोलर सेल, ठीक है ना। नेक्स्ट देखते हैं, the focal length of convex lens is 25 centimetre, then what is its power. तो पावर का फॉर्मूला क्या है, power is 1 upon focal length. तो मुझे फोकल लेंथ बोली है 25 सेंटीमीटर, बट मुझे फोकल लेंथ जो चाहिए वो मीटर में चाहिए, तभी मैं पावर कन्वर्ट कर पाऊंगा, ठीक है ना। तो फोकल लेंथ को मैं पावर कन्वर्ट करूंगा तो क्या आएगा, 25 अपॉन 100 सेंटीमीटर से क्या बन जाएगा, मीटर। अब यहाँ पर वैल्यू पुट करो, 1 अपॉन 25 अपॉन 100, ये 100 कहाँ पर चला जाएगा, ऊपर। So power is what, 100 upon 25। Cut out करोगे तो कितना आएगा, 4 जा और आएगा 1 जा। So power is what, 4 dioptre. अब बात करते हैं प्लस में आएगा कि माइनस में। तो यहाँ पर मुझे जो लेंस बोला गया है वो लेंस कौन सा है, कॉन्वेक्स लेंस। तो कॉन्वेक्स लेंस के लिए जो आपकी फोकल लेंथ होती है वो राइट साइड मेजर की जाती है। तो राइट साइड मेजर करोगे तो फोकल लेंथ किसमें आएगी, प्लस में। तो पावर भी आपका किसमें आएगा, प्लस में। So answer is plus 4 dioptre. So correct option is C, ठीक है ना। यहाँ पर कैलकुलेशन मैंने लिख के रखा है, आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है ना। नेक्स्ट है question number 6, The light of which colour has a maximum velocity in the dispersion of white light by glass prism. तो वेलोसिटी किसकी सबसे ज़्यादा होती है? रेड कलर की, ठीक है ना। और इसी वजह से इसका डेविएशन क्या होता है? सबसे कम होता है, ठीक है ना। वेलोसिटी ज़्यादा होती है और रेड का डेविएशन कम होता है, ठीक है ना। दोनों का बात खास याद रखना। हमारा आंसर है रेड। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स। इसके अंदर पहला देख लेते हैं, there are three structural isomers of pentanes, ठीक है ना। तो आइसोमर किसको बोलते हैं? जिसका केमिकल फॉर्मूला सेम होगा लेकिन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला क्या होगा? अलग अलग होगा, तो इसको हम बोलते हैं आइसोमर। तो हमारे पास पेंटेन है, तो पेंटेन के कितने आइसोमर होते हैं? तीन आइसोमर होते हैं। कौन कौन से आइसोमर होते हैं यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन तीन मार्क में भी पूछा जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको खाली ब्लैंक्स में पूछा है। अगर जैसे बोला कि पेंटेन के आइसोमर्स ड्रॉ करो तो ये क्वेश्चन तीन मार्क का हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये तीन मार्क में भी बहुत बार पूछा गया है। तो ये पहला है वो नॉर्मल पेंटेन है, ठीक है ना, जिसके अंदर आप देखोगे कि कार्बन कितने हैं, पांच है। दूसरा है आइसोपेंटेन। आइसोपेंटेन का दूसरा नाम है टू मिथाइल ब्यूटेन, ठीक है ना। टू मिथाइल ब्यूटेन बोलो कि आइसोपेंटेन बोलो, दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है ना। फिर दूसरा है नियोपेंटेन, और नियोपेंटेन का दूसरा नाम है two two dimethyl, two two dimethyl, और तीन कार्बन लाइन में है तो इसको बोला जाएगा propane, two two dimethyl propane, ठीक है ना। तो normal pentane, isopentane and neopentane, ठीक है ना। और यह पीछे वाला जो दो है उसके दो दूसरे भी नेम है। आइसोपेंटेन का दूसरा नाम होता है टू मिथाइल ब्यूटेन और नियोपेंटेन है उसका दूसरा नाम है टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन। तो आई होप आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। तो कितने आइसोमर्स है बेटा? तीन। यहाँ पर अलग अलग स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है, तो आइसोमर्स कितने मिलेंगे हमको? तीन मिलेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? According to modern periodic table, देखो लास्ट पेपर के अंदर आपको पूछा गया था मेंडेलीव्स पीरियोडिक टेबल, यहाँ पर पूछा गया है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। तो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अंदर जो एलिमेंट्स है वो किसको पीरियोडिक है? एटॉमिक नंबर को पीरियोडिक है, ठीक है ना। एटॉमिक मास आएगा कब? जब मेंडेलीव्स का पूछा जाएगा तब, ठीक है ना। तो मेंडेलीव्स के अंदर आएगा एटॉमिक मास और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के अंदर आएगा एटॉमिक नंबर। तो हमारा करेक्ट आंसर रहेगा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। क्यों? क्योंकि फिलहाल हमें पूछा है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल, ठीक है ना। और लास्ट पेपर में था मेंडेलीव्स पीरियोडिक टेबल। देखते हैं next question, blank cell perform the function of opening and closing of the stomatal pores. तो यहाँ पर हमारा आंसर आता है guard function, guard cell, sorry guard cell का काम क्या है? स्टोमेटा को ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं। कैसे मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर देख लो, ये वाले जो दो आपको दिख रहे हैं वो दोनों के दोनों हमारे क्या है? गार्ड सेल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये दोनों के दोनों मेरे क्या है? गार्ड सेल। जब गार्ड सेल पानी से भर जाते हैं तो वो क्या कर जाता है, सोलो कर जाता है, और बीच में क्या हो जाती है, जगह हो जाती है। इसकी वजह से ये जो बीच वाला पार्ट है ना, उसको बोला जाता है स्टोमाटा। तो पानी भरने से क्या होता है कि स्टोमाटा ओपन हो जाता है। क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। समझ में आया ना? और जैसे ही पानी लॉस्ट हो जाएगा इवोपरेशन से, तो यहाँ पर पानी की कमी की वजह से गार्ड सेल क्या हो जाते, एक दूसरे के नजदीक आ जाते हैं, और इसकी वजह से यहाँ पर स्टोमाटा क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। ठीक है ना, स्टोमाटा क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। तो स्टोमाटा का ओपनिंग और क्लोजिंग कौन रेगुलेट करता है, गार्ड सेल। ठीक है ना, तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओवरी प्रोड्यूस इस्ट्रोजन। ठीक है ना, ओवरीज क्या प्रोड्यूस करती है, इस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन, ये दो प्रोड्यूस करती है। इसमें आपको यहाँ पर इस्ट्रोजन लिख के दिया है, तो आपका आंसर आएगा इस्ट्रोजन। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। By a blank mirror a virtual and enlarge, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। एनलार्ज इमेज आएगी तो ऑलवेज आपका आएगा कॉन्केव मिरर। कौन सा आएगा, कॉन्केव मिरर। ठीक है ना, वर्चुअल और एनलार्ज चाहिए तो क्या आएगा, कॉन्केव। वर्चुअल एंड डिमिनिश चाहिए तो आएगा कॉन्वेक्स। ठीक है ना, फिलहाल हमें क्या चाहिए, वर्चुअल एंड एनलार्ज, तो हमारा आंसर आएगा कॉन्केव मिरर। ठीक है ना। आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं। Blank is considered as a clean fuel for vehicle. सबको मालूम है कि सीएनजी हमारा क्या होता है, क्लीन फ्यूल होता है व्हीकल्स के लिए। ठीक है ना, तो आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट पार्ट को। नेक्स्ट पार्ट हमारा है ट्रू एंड फॉल्स। इसमें पहला है silicon is a metallic semi metallic element. Semi metallic का मतलब क्या होगा, मेटल में भी ले सकते हो, नॉन मेटल में भी ले सकते हो। सेमी, सेमी मेटेलिक की जगह पर आपको मेटलॉइड्स भी दिया जा सकता है। तो silicon is a semi metallic element, तो ये स्टेटमेंट बेटा ट्रू है। ठीक है ना, तो सिलिकॉन जो मेटलॉइड्स के अंदर आता है, इसकी वजह से इसको हम सेमी मेटेलिक भी बोल सकते हैं। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The internal structure of bones of four limb of lizard, bird and human being is different. देखो पहले तो ये समझ लो कि ये जितने भी यहाँ पर आपको पार्ट्स दिए वो सारे के सारे क्या है, होमोलोजस है। और होमोलोजस का जो इनिशियल होता है वो क्या होता है, सेम होता है। ठीक है ना, मतलब जहां से वो बने होते हैं वो क्या होते हैं, सेम होते हैं। बट यहाँ पर आपको बोला है कि वो डिफरेंट है, तो स्टेटमेंट मेरा क्या है, फॉल्स है। स्टेटमेंट मेरा क्या है, फॉल्स है। ठीक है ना। देखते हैं यहाँ पर मैं आपको इमेज के थ्रू भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देखो हमारे पास फ्रॉग है, लिजर्ड है, बर्ड है और ह्यूमन है। इन सभी के लिए यहाँ पर आपको फोर लिम्स की फिगर दी गई। अभी इन सब का ओरिजिन क्या है, सेम है, बट इन लोगों के फंक्शंस क्या है, अलग अलग है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि होमोलोजस ऑर्गन है और होमोलोजस के अंदर इनिशियल यानी कि ओरिजिन्स क्या होते हैं, सेम होते हैं। बट यहाँ पर आपको बोला है कि डिफरेंट, तो हमारा आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। ठीक है ना। अगर यहाँ पर पूछा होगा कि बीइंग इज सेम, तो हमारा आंसर क्या आता, ट्रू, बट फिलहाल हमारा आंसर क्या रहेगा, फॉल्स रहेगा। ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In case of irregular reflection the laws of reflection are not applicable, false.
लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन रेगुलर के लिए और इरेगुलर दोनों के लिए लगता है, ठीक है ना। बट यहाँ पर इन लोगों ने बोला है कि भाई इरेगुलर के लिए अप्लाई होता नहीं है, तो ये बात गलत है, तो इसकी वजह से स्टेटमेंट क्या आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला देखते हैं, in the sun and other solar other stars nuclear fusion is fusion reaction is a large source of energy. कहने का मतलब क्या है कि सन के अंदर और स्टार के अंदर जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो किसकी वजह से होती है, न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से होती है। तो फ्यूजन का मतलब क्या होगा कि भाई छोटे छोटे एटम्स मिलके क्या करेंगे, एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे, तो इसको बोलते हैं हम न्यूक्लियर फ्यूजन। तो सन किसके, सन और सन और स्टार्स जो भी है वो सब किसके बने होते हैं, हीलियम और हाइड्रोजन के बने होते हैं, ठीक है ना। तो ये छोटे एटम्स होते हैं जो एक दूसरे के साथ कंबाइन होकर क्या करते हैं, एनर्जी बनाते हैं। तो स्टेटमेंट मेरा ट्रू स्टेटमेंट है। अभी देखते हैं next part, answer the following question as directed. मतलब यहाँ पर आपको जो बेटा क्वेश्चंस दिए है उसके हमें आंसर्स निकालना है, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन क्या है, साइनेप्स क्या होता है उसके बारे में, ठीक है ना। तो साइनेप्स क्या होता है, तो synapse is the gap between nerves ending of one neuron and dendrites of the another. मतलब एक न्यूरॉन का एंडिंग और दूसरे न्यूरॉन का स्टार्टिंग, इन दोनों के बीच में जो गैप होता है इसको हम क्या बोलते हैं, साइनेप्स बोलते हैं, ठीक है ना। याद रखना, एक न्यूरॉन का न्यूरॉन का एंडिंग और दूसरे न्यूरॉन का स्टार्टिंग, इन दोनों के बीच में जो गैप होता है इसको हम क्या बोलते हैं, साइनेप्स बोलते हैं, ठीक है ना। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which evidences are considered as ancient document in the field of biology. Simple सा आंसर बेटा, फॉसिल्स, ठीक है ना। तो fossils are the considered as a ancient documents, ठीक है ना। नाइनटीन्थ वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, what is ear lobe, which expression is dominant and which one is a recessive for ear lobe. तो ईयर लोब क्या होता है, तो पहले इसके आंसर देख लेते हैं, ठीक है ना। तो ईयर लोब क्या होता है, the lowest part of ear is called ear lobe, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ईयर का नीचे वाला जो हिस्सा है, निचले वाला हिस्सा, इसको हम बोलते हैं ईयर लोब, ठीक है ना। तो कुछ लोगों के ईयर लोब्स जो होते हैं वो स्किन के साथ क्या होते हैं, अटैच होते हैं, और कुछ के यहाँ पर क्या होते हैं, अटैच होते नहीं है, ठीक है ना। तो इसको हम बोलते हैं फ्री ईयर लोब, और इसको जो अटैच होते हैं इसको बोलते हैं अटैच ईयर लोब, ठीक है ना। यहाँ पर आपको बोला है कि पहला वाला फिगर जो है, यानी कि ये वाला है क्या है, वो फ्री ईयर लोब का। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये वाला पार्ट जो है यहाँ पर स्किन के साथ अटैच नहीं है, ठीक है ना। तो इसकी वजह से मेरा फ्री ईयर लोब है, और ये वाला देखो ये आप नीचे वाला हिस्सा यानी कि ईयर लोब जो है स्किन के साथ क्या हो गया है, मर्ज हो गया है, तो इसको हम बोलते हैं अटैच ईयर लोब, ईयर लोब, ठीक है ना। तो इसका आंसर कैसे लिखना है वो एक बार देख लेते हैं, ठीक है ना।
The lowest part of ear is called ear lobe. Free ear lobe जो है मेरा क्या होता है? डोमिनेंट होता है। फ्री ईयर लोब जो होता है वो क्या होता है? डोमिनेंट होता है, ठीक है ना। और अटैच वाला जो था वो क्या था? रिसेसिव था। समझ में आया? अब देखते हैं next question, write Ohm's law. तो ओम्स लॉ क्या बोलता है कि भाई पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर या तो पर्टिकुलर टेम्परेचर पे आपका वोल्टेज जो होता है आपके करंट के क्या होता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंडक्टर के अंदर, ठीक है ना। कंडक्टर के दो एंड्स आप ले लो बेटा, तो दो एंड्स के बीच में जो आपने वोल्टेज लगाया है वो सीधा किसके प्रोपोर्शन में होता है? करंट के प्रोपोर्शन में होता है, ठीक है ना, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो देखते हैं कैसे लिखना है इसको। Ohm's law state the current flowing through conductor is directly proportional to the potential difference. Potential difference is voltage, ठीक है ना, V across the its end, conductor के एंड के बारे में बोला है, ठीक है ना। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, which oxide is responsible for acidic rain, ठीक है ना। तो एसिडिक रेन के लिए कौन कौन से रिस्पॉन्सिबल है? तो एक है हमारा सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड जैसे कि नाइट्रोजन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ये तीनों के तीनों जो है मेजर कॉज है एसिड रेन के बारे में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, state the full form of CFC. CFC का फुल फॉर्म क्या होता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो C stands for chloro, F stands for fluoro and again C stands for carbon, तो chlorofluorocarbon. Why was Ganga Safai Yojana introduce? तो गंगा सफाई योजना क्यों इंट्रोड्यूस किया गया था? सिंपल है, गंगा का पानी खराब हो गया था, यानी कि डर्टी हो गया था, इसकी वजह से, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं quality of the water is of the Ganga was very poor and that's why Ganga Safai Yojana was introduce, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फोर्थ वाला, फोर ब्रेन का पार्ट कौन सा है और हिंड हिंड ब्रेन का पार्ट कौन सा है उसके बारे में यहाँ पर मुझे बोला गया है। तो फोर ब्रेन का पार्ट होता है हाइपोथैलेमस, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो कि फर्स्ट के साथ क्या आएगा, थर्ड वाला, ठीक है ना, सॉरी ए के साथ हमारा क्या आएगा थ्री, और हिंड ब्रेन किसके साथ कनेक्टेड होता है, पॉन्स के साथ, यानी कि सेकंड के साथ हमारा आंसर आएगा वन, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका बेटा पार्ट ए खत्म हो जाता है, ठीक है ना। आई होप आप सबको को वीडियो समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को आपको दोस्तों के साथ शेयर करना, लाइक करना, और अगर इसमें कुछ मिस्टेक्स या तो कुछ नहीं समझ आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कर सकते हो, आपको वहाँ पर आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के अंदर, तब तक good day and take care.